हाई ब्रिवन आपके अपने यूट्यूब चैनल सीतेस कामर्स टोटेस में स्वागत है फ्रेंड्स आपका फ्रेंड्स ये है हमारा बितीए बियूरन बिसलेशन यानि फानेंशिल इस्टेटमेंट एनालेसिस का पार्ट वन जिसमें आपको 30 MCQs गोस्टन पढ़ाने वाले हैं फ्रेंड्स तो चले फ्रेंड्स आज का वीडियो स्टार्ट करने से पढ़े सबसे पढ़े आपको बता दे कि आप अगर हमारे चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करिए बेल आइकन को आल के सेलेट क करिए ताकि कोई वीडियो अप्लोड करेंगे तो उसका नोटिफिकेशन सबसे पढ़े आपको प्राप्त होगा फ्रेंड्स तो चले फ्रेंड्स स्टार्ट करते आज का वीडियो हमारा फर्स कोर्शन है एक ब्योसाइक एक ब्योसाइक उद्गम के बितिय ब्यूरण में सम एक फ्रेंड्स तो आकको सही अप्सन गेस करना है आपको सहीिए अप्सन गेस करेंस ने फ्रेंड्स नेक्स कोशन देखते हैं दो नमबर कोश्चन है बितिय बिसलेशन है तू परियोग में आने वाले शमान्य शाधन है तो आपके सामने चार अप्सन है A. 36 बिसलेशन B. लंबोत बिसलेशन C. अनुपात बिसलेशन D. उप्रयोक्त सभी तो इन चार में से कोई एक अप्सन सही है फ्रेंट्स तो सही अप्सन आपको गेस करना है फ्रेंट्स फ्रेंट्स जो आपका सही अप्सन है वो है D. उप्रयोक्त सभी तो D. अप्सन सही है फ्रेंट्स चले फ्रेंट्स आपका अगला कोश्चन कोश्चन नमर 3 देखते हैं कम्पनी की वार्सिक रिपोर्ट को निर्गमित किया जाता है आपके सामने चार अपसन है फ्रेंड्स A. संचालकों के लिए B. अंकेचकों के लिए C. अंसधारकों के लिए D. परबंदक के लिए इन चारों में से कोई एक अपसन साँएं तो सही अपसन गेस करना आपको फ्रेंड्स आपका जो सही अपसन वह है C. अंसधारकों के लिए चले फ्रेंड्स नेक्स्ट कोश्चन देखते हैं आपका अगला कोश्चन है कोश्चन नमर 4 तूलन पत्र उद्गम की वितिय इस्तिती समंदी सुविधाएं प्रस्तूत करता है फ्रेंट्स आपको पता दे तूलन पत्र का मतलब है आर्थिक चिठा ठीक है फ्रेंट्स आपके सामने चार अप्षन है A. दी गई विसेस अधी पर B. विसेस अधी के दोरान C. B. सेसे अधी के लिए D. अप्रयक्ट में से कोई नहीं तो इन चार हम मसे कोई एक अप्षन सही फ्रेंट्स तो सही अप्षन आपको गेस करना है फ्रेंट्स आपका जो सही अप्षन है वो है A. बी गई अधी पर पर एचिले फ्रेंट्स next question देखते हैं question number 5 तूलनात्मक बियुराण तूलनात्मक बियुराणों को यह भी कहते हैं तो तूलनात्मक बियुराणों को क्या कहते है friends देखते हैं A. किरिया सील 20-60 B. 36-60 C. लंबोत 20-60 D. उपरोक्त सभी तो friends इन चारह में से कोई एक अप्सन सही है friends तो आपको सही अप्सन गेस करना है friends friends जो आपका सही अप्सन है वो है B 36 बिसलेशन यानि तुल्नात्मक बिरॉणों को 36 बिसलेशन भी कहते है friends तुल्नात्मक बिरॉणों मतलब आर्थिक चिठ्ठा की बात हो रही है मतलब हमका सकते हैं लाभानी खाता भी हो सकता उसमें समरूप बिरॉणों को की से नाम से जाना जाता है आपके सामने चार अप्सन है friends चार अप्सन में से कोई एक अप्सन सही है friends तो चलिए देखते हैं तो friends सही अप्सन गेस करिए friends friends आपका जो सही अप्सन है वो है C लंबवत बिसले सड़ C लंबवत बिसले सड़ चलिए friends question number 7 देखते हैं question number 7 है 36 बिसले सड़ जाना जाता है आपके सामने चार अप्सन है A गतिसील बिसले सड़ B संरचनात्मक बिसले सड़ C अस्थैतिक बिसले सड़ D इन में से कोई नहीं तो इन चार में से कोई एक अप्सन सही है friends तो सही अप्सन गेस करना है आपको friends आपका जो सही अप्सन है वो है A गतिसील बिसले सड़ यानि 36 बिसले सड़ को गतिसील बिसले सड़ के नाम से भी जाना जाता है friends चलिए नेक्स कोशन है सिर्ष यह हम उदगर भी बोलते हैं बिसले सड़ जाना जाता है A अस्थैतिक बिसले सड़ B इन में से कोई नहीं तो फ्रेंट्स इन चार में से कोई एक अप्सन सही तो तो प्रेंट्स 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 प्रेंट्स तो प्रेंट्स तो प्रेंट्स तो प्रेंट्स तो प्रे Q9 में कहा है, तुन्लात्मक विरॉनों को भी कहते हैं, तो क्या कहते हैं, तो तुन्लात्मक विरॉनों को, कहरा, A. किरियसील 27, B. सम्नाँटर 27, या 36 26, C. लंब़त 27, D. इन मैं से कोई नहीं, तो friends, इन चार मैं से कोई एक अपशन सही, friends, तो सही अपशन गेस करना है, friends, तो फ्रेंट्स आपका जो सही अप्सन वो है B. समरांतर या 36 विशलेशन चले फ्रेंट्स, next question, question number 10 बितिय विशलेशन है तू, परियोग में आने वाले समाने साधन है आपके सामने चार अप्सन है A. 36 विशलेशन B. लंबत विशलेशन C. अनुपात विशलेशन, D. उप्रोक्त सभी तो चले फ्रेंट्स, इन चार में से जो सही अप्सन है सही अप्सन गैस करें फ्रेंट्स तो फ्रेंट्स, आपका जो सही अप्सन है वो है उप्रोक्त सभी, D चले फ्रेंट्स, अगला question, question number 11 लेखते हैं बितिय विवरणों के निर्वाचन में सामिल होता है आपके सामने चार अप्सन है तो चले फ्रेंट्स, इन चार में से जो सही अप्सन है फ्रेंट्स, आपका जो सही अप्सन है वो है दी, उप्रोक्त सभी ये सभी के सभी निर्वाचन में सामिल किये जाता है बितिय विरोल के चले फ्रेंट्स, question number 12 लेखते है सम आकार विरोल में संपत्ति की मदों के परतिसत की गढ़ना किस पर की जाती है आपके सामने चार अप्सन है A. कृत्रीम संपत्ति B. कुल अस्थाई संपत्ति C. कुल चालू संपत्ति D. कुल संपत्ति तो चले फ्रेंट्स इन चारों में से जो सही अपसन है, सही अपसन गेस करिये फ्रेंट्स तो फ्रेंट्स आपका जो सही अपसन है वो है कुल संपत्ति यानि D कोश्चन नमा 13 सम अकार वियुरण में I मदों के परतिसत की गढ़ना किस परकार की जाती है आपके सामने चार अपसन है A कुललाभ B सूधलाभ C बिकरे D सूधाय तो इन चारों में से कोई एक अपसन सही है फ्रेंट्स तो सही अपसन गेस करना है फ्रेंट्स तो फ्रेंट्स आपका जो सही अपसन है वो है C बिकरे चले फ्रेंट्स कोश्चन मर चोधा देखते हैं तुल्नात्मक पत्र में कौन-कौन से ब्यूरण बनाये जाते हैं आपके सामने चार आप्सन हैं फ्रेंज ए तुल्नात्मक आई का ब्यूरण वा तुल्नात्मक आर्थिक चिठा यह चिठा है थोड़ा सा प्रिंटिंग एरर है तुल्नात्मक आर्थिक चिठा वा सम अकार ब्यूरण सी तुल्नात्मक सम अकार ब्यूरण वा तुल्नात्मक आई का ब्यूरण दी तुल्नात्मक आई का ब्यूरण तुल्नात्मक चिठा वा तुल्नात्मक सम अकार ब्यूरण ब्तिय लिखांकन का सरांस प्रस्तूत करता है आपके सामने चार अफ़सन है A. संपतियां B. दायित्व C. खाते D. इनमें से कोई नहीं तो चले, फ्रेंट्स सभी अफ़सन सेलेट करिए फ्रेंट्स फ्रेंट्स आपका जो सभी अफ़सन है वो है C. खाते चले, फ्रेंट्स next question देखते हैं वितिय ब्यूरण है आपके सामने 4 अप्सन है A. तत्यों का अनुमान B. अनुमानी तत्य C. अभिलेखित तत्य D. इन में से कोई नहीं तो चिले फ्रेंट्स इन 4 में से जो सही अप्सन है सही अप्सन गेस करिए फ्रेंट्स आपका जो सही अप्सन है वो है C. अभिलेखित तत्य वितिय ब्यूरण जो है अभिलेखित तत्य है चलिए question नुमान 17 वितिय लेखांकन निमलिखित का ब्योहार करता है आपके समने 4 अप्सन है A. लागतों का ब्यूरण B. लाभों का निर्धारण लागतों का निर्धारण B. लाभों का निर्धारण C. किमतों का निर्धारण D. इन में से कोई नहीं तो चलिए फ्रेंस चारों में से कोई एक अप्सन सही फ्रेंस तो सही अप्सन गेस करना है फ्रेंस आपका जो सही अप्सन है वो है बी लाभों का निर्धारान करता है तो चले फ्रेंट्स आपका जो अगला कोश्चन है वो है 18 नमबर बी यह लेख आंकर केवल लिपी बद करता है आपके सामने चार अप्सण है वास्तविक आपड़े बी बजटेट अपड़े सी परमाप आकड़े डीन में से कोई नहीं तो चले फ्रेंट्स इन चार में से कोई एक आप्सण सही फ्रेंट्स तो सही अप्सान आपको गेस کرना है चलिए फ्रेंस आपका जो सही अप्सान है वह है वास्त्विक आकड़े विए लेखांका जो है न वास्त्विक आकड़े लिफी बाद करता है चलिए फ्रेंस नेक्स है कोश्चन नमबर 20 परबंद कीया लेखा वीधि पद का सरप्रथम परयोग किया गया था आपके सामने चार अफ़सन है A, अनिस का सुरी A, अनिस सो नतिस B, अनिस सो नतालिस C, अनिस सो फचास D, अनिस सो उन्चास तो friends इन चार में से कोई एक अफ़सन सही तो सही अफ़सन केस करना है friends तो friends आपका सही अप्सन है कि लेखाविदी सरव पर थंपरेओं किया गया था प्रबंदकिया अन्नी सो पचास में यानि सी वाला आपका सही है friends चलिए अन्नी सो पचास next question आपका 20 प्रबंदकिया लेखांकन निम्न में से सम्बंदित है तो आपके सामने चार अप्सन है और इन चारों में से कोई एक अप्सन सही है तो सही अप्सन गेस करना है आपको सही अप्सन गेस करना है friends आपका जो सही अप्सन है friends देखिए चारों में से कोई एक गेस करिए friends फ्रेंड्स आपका जो से अप्सेन है वो है ए लेखांकन आकोडों का प्रस्तूती कराण चलिए फ्रेंड्स आपका अगला कोश्चन है किस नंबर बितिय लेखांकन का सरप्रथम परियोग किया गया था आपका सामने चार अप्सेन है फ्रेंड्स आपका जो सही अप्सेन है फ्रेंड्स आपका जो सही अप्सेन है और इटली याणि लेखांकन का सरप्रियोग इटली में किया गया था 22 नमर कोश्चन है आपका बितिया लेखांकन के जन्मद आता है आपके सामने चार अपसन है A. Carter B. चक्रपाडी C. Lucas Pescioli D. इन में सकोई नहीं तो चले फ्रेंट्स इन चार अमें से कोई ये एक अपसन सही है सही का अपसन गेस करना आपको फ्रेंट्स जो आपका सही अपसन है वो है C. Luca Pescioli आपका अगला कोश्चन है कोश्चन नमर 23 कौन पहले आता है तो आपके सामने तीन अपसन है A. लागत लेखांकन B. परबंदिकिया लेखांकन C. वितिया लेखांकन D. कर लेखांकन तो फ्रेंट्स आपको सही अपसन केस करना है फ्रेंट्स सही अपसन बताईए फ्रेंट्स आपका जो सही अपसन है वो है C. वितिया लेखांकन पहले आता है 24 परबंदिकिया लेखांकन का परियोग है आपके सामने चार अपसन है अनिवार B. बैधानिक C. बैकल्पिक D. इनमें से कोई नहीं थे चलिए Friends इन चारों में से कोई यह कैस्वन से select करिए जो सही है Friends जो आपका सही अपसन वो है C. बैकल्पिक चलिए Friends Next question आपका 25 नमबर परबंदिके लेखांकन का जन्मदाता माना जाता है आपके सामने चार अपसन Gems, H. Hills B. Carter C. चक्रपाड़ी D. इनमें से कोई नहीं तो चलिए Friends सही अपसन केस करना है आपको Friends जो आपका सही अपसन है A. Gems, H. Hills ने 1950 में किया था Friends चलिए Friends अगला question देखते हैं Question number 26 BTL एक हांकन है आपके सामने चार अपसन A. कला B. बिग्यान C. कला और बिग्यान दोनो D. इनमें से कोई नहीं तो सही अपसन आपको गेस करना है Friends Friends जो चुछ सही अपसन है आपका वो है C. कला और बिग्यान दोनो प्रतिधारित और जन बिग्यान परस्तूत करता है आपके सामने चार अपसन है Friends A. लागतों के अनुमान B. लाभों के अनुमान C. लाभों का नियोजन D. इनमें से कोई नहीं तो Friends सही अपसन गेस करिए Friends Friends आपका जो सही अपसन है वो है C. लाभों का नियोजन आपका 28 नमर कोशन है भुनाय हुए बिलो के लिए दाइतों को कहते है आपके सामने चार अपसन है A. संभावित दाइतो B. चालू दाइतो C. अस्थाई दाइतो D. इनमें से कोई नहीं नहीं तो चलिए Friends सही अपसन गेस करना है Friends Friends जो आपका सही अपसन वो है A. संभावित दाइतो चलिए 29 नमर कोशन है एक कस्वाधिकार उदाहरान है आपके सामने चार अपसन है A. कालपनिक संपत्ती B. अदरी से संपत्ती C. चालू संपत्ती D. इनमें से कोई नहीं तो सही अपसन आपको गेस करना है Friends तो Friends सही अपसन है आपका अदरी से संपत्ती B. इन्टैनिजेवल एसेट से इसको बोलते हैं Friends एक कस्वाधिकार का मतलब था पेटेंट चलिए लास्ट कोशन आज का आपका थर्टी नमर कोशन प्रारंबिक ब्य है आपके सामने चार अपसन है A. काल्पनिक संपत्ती B. अदरी से संपत्ती C. दोनों में से कोई नहीं D. इन में से कोई नहीं तो Friends आपको बता दे प्रारंबिक संपत्ती जो है प्रारंबिक ब्य जो है ये काल्पनिक संपत्ती यानि 50TS एसेट्स होता है तो आपका जो A. नमबर है वही सही है तो चल्पनिक फिर मिलते हैं अगले वीडियो में कुछ और नई कोस्टन के साथ Friends देखिए बहुत ज़्यादा पसीना हो रहा है क्योंकि फैन नहीं चला रहे हैं फैन चलाएंगा न सफल हो इसके लिए आप डेली टू डेली आप कोस्टन याद करें और आप अच्छा रिजल्ट पराप्त करें Friends फिर मिलते हैं अगले वीडियो में Thank you